नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका maths मेंटर राहुल एंड आपका स्वागत है दुनिया के सबसे अच्छे एजुकेशनल चैनल पे जिसका नाम है Magnet Brains. So good morning, good afternoon, good evening, whenever you are watching this session my dear students. आपको पता है कि आपका जो Magnet Brains का चैनल है उसने ntse की तैयारी भी शुरू कर दी है और हमने एक पूरा टॉपिक तो खत्म कर दिया है और हमारा जो दूसरा टॉपिक है उसमें भी हम काफी आगे बढ़ चुके हैं। तो हमारी जो राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा है उस परीक्षा की तैयारी में आपकी जो समर्थन कर रहा है, आपका जो सपोर्ट कर रहा है वो है आपका Magnet Brains. और हम कर रहे हैं इस समय आपके साथ हमारा सेकंड टॉपिक कवर जिसका नाम है बेसिक ऑपरेशंस ऑन arithmetic. इस टॉपिक में हमने अब तक क्या किया है, तो इस टॉपिक में अब तक हमने कॉन्सेप्ट वीडियोस देख लिए हैं, कॉन्सेप्ट्स हमने लर्न कर लिए, कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लिए लेवल वन के, लेवल टू के भी काफी सारे क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिए हैं जो कि पिछले सेशन में आपने देख लिए होंगे। यदि इनमें से कुछ भी आपका मिस हुआ है तो प्लीज जाके उसे देख लें। प्लेलिस्ट में से आप एक्सेस कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे भी एक्सेस कर सकते हैं, जहां से आप करना चाहें, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। बात करें हम आज के हमारे सेशन की, तो आज का हमारा जो सेशन रहेगा एक डेढ़ घंटे का जितना भी होगा, उसमें हम क्या करने वाले, उसमें हम लेवल टू क्वेश्चंस के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। तो पिछले वाले में हमने करीब बाई बीस सवाल सॉल्व किए थे, साथ में आपने डीपीक्यू भी दे दी थी, वो आपने सॉल्व कर ली होगी, ऐसी मेरी आशा है। तो आज हम करेंगे आगे इस सिलसिले को बढ़ाएंगे, फिर से कुछ नए सवालों को सॉल्व करेंगे, हमारे कॉन्सेप्ट्स को लर्न करेंगे और अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे और आपको होमवर्क भी देंगे जो आपको करके आना है। चलिए, स्क्रीन तैयार है, पढ़ने वाला तैयार है, पढ़ाने वाला तैयार है, तो हम इस समय को बर्बाद ना करते हुए सीधे अपनी इस जर्नी को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले सवाल क्रमांक 21। सर 21 से सिलसिला शुरू करने का क्या नियम है? भाई नियम यह है कि 21 से पहले वाले जो 20 सवाल है वो पिछले सेशन में कवर हो चुके हैं, तो रिपीट तो नहीं करेंगे हम, ऑब्वियसली बात है, सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे पार्ट टू को। तो सवाल क्रमांक 21 से हमारा पार्ट टू शुरू हो रहा है। क्या है यहाँ पे सवाल हमारा कि Sohan sells a plot of land valued at कितने का है, देखो तो भाई तीन और दो, मैं जीरोस में थोड़ा कच्चा हूं क्योंकि जीरोस कम पसंद है, तो भाई पांच लाख रुपए का उसका वैल्यू था, उन्होंने वो मोहन को बेच दिया एट लॉस ऑफ टेन परसेंट, ठीक है भाई सोहन ने प्लॉट बेचा मोहन को कितने पे, दस परसेंट लॉस पे, ठीक है। After some time Mohan sells it back to Sohan at a gain of ten percent, मतलब आपने बेचा था फिर वापस खरीद लिया, ठीक है, इस तरह की कुछ कहानी बन रही है। तो पहले सोहन से मोहन की बात होगी, फिर मोहन से सोहन की बात होगी। आपको कुल मिला के बताना क्या है, आपको बताना है कि सोहन को घाटा हुआ या मुनाफा हुआ, जो भी हुआ, ये चार ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। चलिए तो शुरू करेंगे हम, सबसे पहले बात करते हैं सोहन टू मोहन की, ठीक है। तो भाई सोहन टू मोहन की जर्नी कुछ ऐसी है, पांच लाख का प्लॉट था, एकदम बढ़िया कॉर्नर का, ठीक है, उस पे लॉस हुआ है दस परसेंट, ठीक है। तो पहले बताइए दस परसेंट लॉस कितना होगा? सर पांच लाख का दस परसेंट हो जाएगा, अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ten by hundred into five lakh ये हमने जीरोस लगा दिए, जहाँ जहाँ पे जीरो कैंसिल हो रहे हैं वहाँ पे कैंसिल हो जाएँगे। पचास हजार रुपए का लॉस हो जाएगा। तो मोहन जी को वो प्लॉट कितने का पड़ेगा? सर पाँच लाख का था, पचास हजार का लॉस और हुआ है किसको? हमारे सोहन जी को, तो वो लॉस हो जाएगा माइनस, तो कितने का पड़ेगा? फोर्टी फोर लाख नाइन, नहीं कितना, फोर्टी कितना हो जाएगा ये सर? ये हो जाएगा four lakh fifty thousand rupees का। ठीक है, चलिए आपकी बात मान ली गई। कितने का पड़ा? Four lakh fifty thousand rupees का उन्हें पड़ेगा। अब आफ्टर सम टाइम मोहन ने ये प्लॉट वापस बेच दिया सोहन को। ठीक है, अब भाई कुछ टाइम बाद मोहन को रियलाइज हुआ कि भाई साहब ये प्लॉट तो मैंने सस्ते में बेच दिया, मुझे नुकसान हो गया है। तो उन्होंने कहा कि भाई सोहन वापस दे दो। ठीक है, लेकिन सोहन ने कहा मैं क्यों वापस दूँगा, और अगर दूँगा भी तो सेम प्राइस पे क्यों दूँगा, मैं कुछ ना कुछ मुनाफा तो कमाऊँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है भाई साहब, आप एक काम कीजिए, आप दस परसेंट मुनाफा कमा लीजिए। कितना कमा लीजिए? दस परसेंट। तो भाई चार लाख पचास हजार का था, इन्होंने बेचा प्रॉफिट में टेन परसेंट के। ठीक है, तो प्रॉफिट कितने का हुआ? प्रॉफिट हुआ टेन परसेंट का। तो पहले निकाल लेते हैं दस परसेंट प्रॉफिट कितना होगा। तो दस परसेंट हो जाएगा दस बटे सौ इंटू चार लाख पचास हजार, जीरो से जीरो कैंसिल होने का यहाँ पे पूरा पूरा विकल्प कैंसिल होने के बाद आपको मिलेगा पैंतालीस हजार। तो पहले था ये चार लाख पचास हजार का, मतलब मोहन के लिए तो इतने का ही था ना, चार लाख सौ कितने का मोहन के लिए कितना था सर? मोहन के लिए तो चार लाख पचास हजार का पड़ा था, उसमें पैंतालीस हजार का प्रॉफिट हो गया उनको। तो अब प्लॉट कितने का बिका है सोहन को? तो four lakh ninety five thousand. तो सोहन का प्लॉट था कितने का? पाँच लाख का। घूम फिर के पूरी दुनिया में घूम के वापस उनके पास कितने का आ गया? Four lakh ninety five thousand rupees में। ठीक है, तो मतलब क्या उनको यहाँ पे फायदा हुआ? नहीं सर, सोहन को यहाँ पे लॉस हुआ है। कितने का लॉस हुआ है वो आपको पता लगाना पड़ेगा। ठीक है सर, वहाँ पे इनको लॉस हुआ है पाँच हजार रुपए का। ठीक है, अब जैसे आप ऑप्शन देखिए गेन ऑफ फाइव थाउजेंड है, लेकिन हमें तो दिख रहा है कि यहाँ पे तो लॉस है उनका। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम अपना आंसर एक बार मैच कर लेते हैं। Option D none of this बिल्कुल ठीक है, बिकॉज़ बाकी तीनों ऑप्शन तो हमारे जवाब से मैच नहीं खा रहे हैं। ठीक है, चलिए असल में उनको लॉस कितने का ये आप अलग से निकाल सकते हैं, बिकॉज़ देखो पचास हजार का लॉस यहाँ पे हुआ था, फिर ये भी एक्स्ट्रा पे किया, तो वो थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे हो जाएगी स्क्रीन हमारी क्लियर और हम मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब सवाल क्रमांक बाईस है हमारा, Raj bought a cycle for one fifteen hundred. ठीक है, पंद्रह सौ रुपए की राज ने साइकिल ली है।
उस पर उन्होंने सौ रुपए खर्चा करके उसको अपने जो भी दुकान थी वहां तक या जो भी स्टोर है वहां तक लेके आए। फिर उन्होंने वहीं पे कोई जय महाशय आए थे, उनको बेच दी दस परसेंट प्रॉफिट पे, ठीक है। अब जय ने उसको अपने उस, उस स्टोर से अपने स्टोर पे ले जाने के लिए कितने रुपए खर्चा किया, एक सौ अस्सी रुपए। हो सकता है कुछ पेंटिंग, कुछ डेंटिंग पेंटिंग कराया हो, जो भी हो साइकिल को अच्छा करने के लिए। और रमा को बेच दिया पंद्रह परसेंट गेन पे। तो साइकिल रमा को कितने की पड़ी ये आपको बतानी है, ठीक है। तो भाई सिलसिला पूरा चढ़ेगा। पहले हम बात करते हैं किसकी, राज की। राज के लिए सबसे पहले हम निकालेंगे कॉस्ट प्राइस। सर राज के लिए कॉस्ट प्राइस होगी पंद्रह सौ। नहीं भाई पंद्रह सौ रुपए में तो खरीदी है, सौ रुपए का ऊपर से खर्चा भी तो किया है ट्रांसपोर्ट पे, तो वो भी तो कॉस्ट प्राइस में जोड़ा जाएगा। तो राज के लिए कॉस्ट प्राइस हो गई सोलह सौ रुपए, ठीक है। अब जरा सेलिंग प्राइस बताओ, तो सर राज की जो एसपी है तो आरएसपी लिख देते हैं हम राज के लिए सेलिंग प्राइस। तो सोलह सौ रुपए की कॉस्ट थी, दस परसेंट प्रॉफिट मतलब एक सौ साठ लिख दूं सीधे सीधे। भाई दस परसेंट प्रॉफिट निकालते कैसे सर, सोलह सौ into ten by hundred, zero से जीरो कैंसिल हो जाएंगे तो सीधे सीधे एक सौ साठ बचेगा। ऐड करेंगे तो वन सेवन सिक्स जीरो होना चाहिए आपका उत्तर। ये जो राज के एसपी है ये जय के लिए क्या है सर, ये जय के लिए कॉस्ट प्राइस है, तो यहां पे जय के लिए कॉस्ट प्राइस आपने लिख दी वन सेवन सिक्स जीरो। इसके अलावा जय ने एक सौ अस्सी रुपए और खर्चा किया तो वो भी आप इसमें जोड़ देंगे, ठीक है। शून्य आठ और छह चौदह, सात और दो नौ, और यहाँ पे वन नाइन फोर जीरो आएगा आपका उत्तर। अब इसके बाद उन्होंने ये जो हमारी जय को जितने की पड़ी थी साइकिल उसमें भी पंद्रह परसेंट प्रॉफिट जोड़ दिया है, तो भाई पंद्रह परसेंट प्रॉफिट आप ऐड करेंगे तो भाई वन नाइन फोर जीरो का पहले पंद्रह परसेंट निकालना पड़ेगा, यहां पे वन नाइन फोर जीरो। चलिए शून्य से शून्य कैंसिल, फाइव थ्री जा फाइव टू जा, और ये टू और यहां पे हो जाएगा कितना, टू नाइन जा एटीन और टू सेवन जा फोर्टीन, है ना। अब जब आप इंटू थ्री करेंगे नाइनटी सेवन में तो भाई सौ में तीन इंटू करोगे तो कितना आएगा सर, सौ में तीन इंटू करेंगे तो तीन सौ आएगा। उसमें से आप नौ माइनस कर दोगे because ninety seven में तीन आता है, है ना। नाइनटी सेवन सौ से तीन कम है, तो जो तीन कम है उसे तीन बार मल्टीप्लाई किया तो नौ कम होना चाहिए, तो आपका आंसर आना चाहिए टू एट्टी वन। आप चाहिए तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, दोनों में आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। टू एटी वन नहीं, सॉरी टू नाइनटी वन, माफ कीजिएगा। चलिए तो दो सौ इक्यानवे रुपए का उनको प्रॉफिट होगा, तो भाई जितने की थी उन्नीस सौ चालीस उसमें अपना प्रॉफिट जोड़ देंगे तो एक नौ चार तेरह, नौ एक यहाँ पे दस, तो दो और ये दो, तो दो दो तीन एक होना चाहिए आपका उत्तर कि भाई रमा को वो कितने की पड़ी साइकिल? दो दो तीन एक रुपए की पड़ी। पूरे सिस्टमैटिक वे में चलना है, जो जो चीजें आती जा रही हैं उसे ऐड सब्ट्रैक्ट करते जाना और अपना आंसर निकालना है। कहीं भी गलती नहीं होगी हमसे यदि हम फ्लो में चलेंगे और आसानी से स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो। ऑप्शन डी दो दो तीन एक आसानी से हो जाना चाहिए। इसी के साथ हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर। हरा बटन मतलब हमारे लिए आगे बढ़ने का सिग्नल। अब सवाल क्रमांक तेईस, the cost price of 25 article is equal to selling price of 20 article. ये आपके साथ बहुत बार होता है, ऐसे सवाल बहुत बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि भाई कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को यूँ बताया जाता है। ठीक है, अब मान लीजिए यहाँ पे कितने आर्टिकल हैं, सो सर आर्टिकल्स की संख्या है 25, कॉस्ट प्राइस पता नहीं है। मान लो हमने कॉस्ट प्राइस को सौ रुपए मान लिया, क्यों भैया? सर सौ रुपए में डील करना आसान है, बिल्कुल ठीक। ये कॉस्ट प्राइस किसकी है? सौ रुपए प्रति यूनिट, तो पर पीस है ये, ठीक है, ये ध्यान रखना, सौ रुपए पूरे की नहीं है, सौ रुपए पर पीस है, ठीक है। तो अब फाइनल टोटल टोटल सीपी कितना हो जाएगा सर? सौ रुपए का एक लिख देता हूं मैं, ठीक है, यहां पे, ताकि आपको समझ में आए। सौ रुपए का एक है, पच्चीस पीस लिए हैं तो आपकी कॉस्ट प्राइस हो गई पच्चीस सौ। अच्छा, ये जो कॉस्ट प्राइस है यही आपकी सेलिंग प्राइस भी है, लेकिन कितने आर्टिकल के लिए सर? यही हमारी सेलिंग प्राइस भी है पच्चीस सौ रुपए, लेकिन ये आर्टिकल्स कितने हैं, संख्या हो जाती है बीस। तो क्या हम सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं? जी हाँ सर, पच्चीस सौ को बीस से डिवाइड कर दीजिए, आपको आपकी सेलिंग प्राइस मिल जाएगी, ठीक है। शून्य से शून्य कैंसिल, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ पच्चीस रुपए आपकी सेलिंग प्राइस। सौ रुपए खरीद थी, एक सौ पच्चीस में बेच रहे हो, क्या आप प्रॉफिट या प्रॉफिट परसेंट निकाल सकते हैं? जी हाँ सर, प्रॉफिट होगा पच्चीस रुपए का और प्रॉफिट का परसेंटेज हो जाएगा पच्चीस बटे सौ, क्योंकि सौ रुपए की खरीद है, इंटू सौ, मतलब आपका कुल मिला के आंसर होना चाहिए पच्चीस परसेंट, मतलब ऑप्शन बी। क्या आपको यह समझ में आया? जी सर, कहीं कोई शंका मन में नहीं सर? एक बार कंप्यूटर जी से आग्रह करेंगे हमारा आंसर वेरीफाई कर दे। तो जब भी आप कॉस्ट प्राइस या सेलिंग प्राइस का ऐसा कोई क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपसे एक निवेदन है, कृपया अच्छे से देख के सोच समझ के प्रयास करें वैल्यू क्या लेनी है। कई बार लोग इसको एक रुपए ले लेते हैं, फिर डिवीजन में दिक्कत आ जाती है, तो ऐसा ना करें, डिवीजन में दिक्कत आने के कोई भी आप चांस ना लें। हाँ, ये भी कर सकते हैं आप कि उदाहरण के तौर पे अगर ऐसे कुछ दिया है कि 25 आर्टिकल और 20 आर्टिकल, ठीक है, तो आप इसको उलट पुलट कर देंगे, अर्थात 25 आर्टिकल की क्या है, सीपी है, तो भाई सीपी हो जाएगी 20 और एसपी हो जाएगा 25। तब भी आप अगर निकालेंगे आपका परसेंटेज तो आपको समझ में आएगा, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो उलट पुलट करने का ऑप्शन है, दोनों की कॉस्ट प्राइस को एक ऐसी वैल्यू लेना जो कि दोनों से डिविजिबल है, ये भी आपके पास ऑप्शन है। आप 100 की जगह इसको 10 भी ले सकते हैं, 50 भी ले सकते हैं, लेकिन डिविजिबल होना चाहिए बस, या फिर उल्टी वैल्यूज भी ले सकते हैं। तो कॉस्ट प्राइस 20, सेलिंग प्राइस 25, प्रॉफिट है 5 का, डिवाइड करोगे आपका प्रॉफिट परसेंटेज तब भी आएगा 25%। क्या आपको ये समझ में आया? और डिनोमिनेटर का खास ख्याल रखना, कितनी होगी डिनोमिनेटर की वैल्यू, ठीक है। चलिए स्क्रीन करेंगे हम क्लियर। यहां पे हो गया हमारा सवाल क्रमांक 23 भी आसानी से सॉल्व। सवाल क्रमांक 24 मिक्स एंड मैच का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, अ ट्रेडर मिक्सेस 220 किलो चावल या जो भी चाय है, ठीक है, और वो कितने रुपए की है भाई? ये 220 किलो वाली 110 रुपए की है, ठीक है। ये एक उसका पार्ट है, तो एक वैरायटी कौन सी है? 110 रुपए किलो वाली चाय की पत्ती है जिसकी क्वांटिटी है 220 किलो, ठीक है। इसके साथ उन्होंने 80 रुपए किलो वाली भी चाय पत्ती मिक्स कर दी है, ठीक है। वो कितनी है सर? वो 90 रुपए किलो है, ठीक है। तो 90 रुपए किलो वाली चाय पत्ती 80 किलो मिक्स कर दी है, तो 220 वो 80 ये, मतलब कुल मिला के 300 किलो चाय पत्ती है जिसको वो बेचना चाह रहे हैं। कितने प्रॉफिट में? 18% प्रॉफिट में बेचना है। तो आपको बताना है या हमें बताना है कि कितना उसका प्राइस रखा जाए कि उनको इतना प्रॉफिट हो। चलिए पहले हम निकालते हैं कॉस्ट प्राइस कितना है। सर कॉस्ट प्राइस होगा भाई 220 किलो, हर एक का दाम 110, तो इन दोनों का गुणा कर देंगे, और 80 किलो हर एक का दाम है कितना सर? 90 रुपए, तो इनको गुणा कर देंगे, ठीक है। चलिए यहां पे जब आप मल्टीप्लाई करेंगे आपको कॉस्ट प्राइस मिलेगी, और ये कितने की, ये 300 किलो की कॉस्ट प्राइस है, ठीक है। 220 वो 80 वो 300 किलो हो जाएगा, एक की नहीं है। मल्टीप्लाई करेंगे आप तो भाई 22 इंटू ग्यारह करेंगे तो कितना होगा सर? 22 इंटू ग्यारह करेंगे तो 22 और ये 22, 242 और जीरो कितने हैं तो सर 24200, तब चौबीस हजार दो सौ रुपए, ठीक है। इतना आपको यहां पे पड़ रहा है। और यहां पे एट, एट नाइन जा कितना होगा सर? एट नाइन जा सेवेंटी टू हो जाएगा, तो यहां पे हो जाएगा प्लस एट नाइन जा सेवेंटी टू, एट टेन जा एट्टी, इन दोनों को आप करेंगे ऐड तो आपकी कॉस्ट प्राइस कितनी आ रही है सर? दो और दो चार, ठीक है, चौबीस और हम सात ऐड करेंगे तो इकतीस चार सौ आ रही है कॉस्ट प्राइस, यदि मैं गलत नहीं हूं तो। कितनी आ रही है? इकतीस चार सौ, यस सर। अब चलिए ये तो हो गई 300 किलो की, इस पे प्रॉफिट कितना बोल रहे हैं वो? 18% बोल रहे हैं। देखो दो तरीके, या तो इसका 18% निकाल के इसमें ऐड करके फिर डिवाइड बाय 300 कर दो तो आपको हर एक किलो का दाम मिल जाएगा, या फिर यहां से हर एक किलो का दाम निकाल लो, उसमें 18% जोड़ दो तो भी आपको आपका हर एक किलो का बेचने का दाम मिल जाएगा, ठीक है। तो या तो पहले सेलिंग प्राइस, या तो पहले निकालो कॉस्ट प्राइस पर केजी, या पहले निकालो टोटल सेलिंग प्राइस फिर उससे डिवाइड कर दो, एक ही बात होगी, ठीक है। चलिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे 18% जोड़ देते हैं। चलिए तो 18 अपॉन सौ, ये हो गया हमारा प्रॉफिट 18% किसका, तो 31400 का 18%, ठीक है। एक बार कैलकुलेशन चेक कर लेना, कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, कई बार हो जाती है, ह्यूमन है हम सब। टू वन टू बाईस बाईस, ठीक है, अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं दिख रही। देखो जीरो से जीरो कैंसिल, ठीक है, 314 और 18 को जब आप इंटू करेंगे तो कितना मिलेगा सर, 314 इंटू अट्ठारह, एट फोर ज़ा थर्टी टू, टू यहाँ थ्री ऊपर, एट वन ज़ा एट, नाइन टेन इलेवन, एक कैरी, आठ तीन चौबीस, एक पच्चीस, एट फोर ज़ा थर्टी टू, टू यहाँ थ्री ऊपर, एट वन ज़ा एट, नाइन टेन इलेवन, आठ तीन चौबीस, एक पच्चीस, और यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ चौदह, तो दो चार और एक पांच, पांच और एक छह, तीन दो पांच, फाइव सिक्स फाइव टू। तो three one four double zero में जो कि आपकी एक्चुअल कॉस्ट प्राइस थी उसमें आपने प्रॉफिट जोड़ दिया फाइव सिक्स फाइव टू का, जो कि है अट्ठारह परसेंट। तो ये दो यहाँ पे पांच, यहाँ पे छह और चार दस, पांच और एक छह सात, सैंतीस हजार फिफ्टी टू रुपीज। ये किसका कॉस्ट प्राइस है, सॉरी ये किसका सेलिंग प्राइस, सर ये सेलिंग प्राइस है 300 किलो का। आपको कितनी, आपको तो एक किलो का निकालना है ना, तभी तो आप बता पाएंगे कितना प्राइस। तो भाई एक किलो का निकालने के लिए क्या करोगे सर, तीन तीन सैंतीस हजार फिफ्टी टू को तीन सौ से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। कुल मिला के अगर आप डेसिमल का उपयोग करें तो three seven zero point five two हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको किसको डिवाइड करना है सर, three seven zero point five को आप डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो किससे डिवाइड करेंगे, थ्री से। डेसिमल के बाद की वैल्यूज को हमने थोड़ा उसको सेट कर दिया, तो थ्री वन जा थ्री कितना बचेगा, सेवन बचेगा, थ्री टू जा सिक्स कितना बचेगा, टेन बचेगा, थ्री थ्री जा नाइन कितना बचेगा, वन बचेगा। डेसिमल लगा हुआ था डेसिमल हट जाएगा, वो जाएगा ऊपर, फाइव होगा कैरी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो एक सौ तेईस दशमलव पांच रुपए और एक पैसे आप कह सकते हैं, ठीक है। तो one two three point five one होना चाहिए आपका उत्तर। क्या आपको ये समझ में आया? यस सर, कहीं कोई शंका मन में नहीं सर, आसान था ये सवाल। जी सर, एक बार कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं, उनका उत्तर भी आ रहा है ऑप्शन सी। तो दो तरीके थे, पहले तो आपने दोनों की निकाली कॉस्ट प्राइस टोटल, वो निकालनी पड़ेगी। उसके बाद निकाला या तो पूरे 300 किलो का सेलिंग प्राइस, या फिर आप निकालें कोई एक का सेलिंग प्राइस और उसके बाद फिर आप प्रॉफिट जोड़ के उसके बाद अपना आंसर निकाल सकते हैं। चलिए दोनों ही केस में आंसर सेम आएगा, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ये हो गया आपका प्रश्न क्रमांक 24 भी यहां पे समाप्त। प्रश्न क्रमांक 25 क्या बोल रहा है आपसे कि a man buys an old car for 55,000, एक व्यक्ति ने कार ली पचपन हजार की and sells it at a gain of three percent. If his overhead expenditures are one percent, he sold the car, ठीक है। तो भाई उन्होंने कार खरीदी कितने की, पचपन हजार की। तो भाई आपकी कॉस्ट प्राइस में यह काम करो, लिखो हम बाइंग प्राइस, ठीक है, तो बाइंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस में क्या फर्क होता है भाई? देखो जो पचपन हजार है ये तो उन्होंने एग्जैक्टली जो पूरा जो कार के पहले मालिक थे उनको दिए, ठीक है, बट जब वो कार लेके आए उनने चला के देखी तो उन्हें समझ में आया कि इसमें कहीं कहीं कुछ कुछ रिपेयरिंग करानी है, तो वो रिपेयरिंग का खर्चा कितना है, वो है ओवरहेड एक्सपेंडिचर। तो यहाँ पे हम लिखते हैं ओ एक्सपेंसेस, ठीक है। ये कितने के हैं सर? तो सर ये है वन परसेंट, ठीक है, तो हमें भाई वन परसेंट निकालना पड़ेगा। पचपन हजार का वन परसेंट कैसे निकालोगे sir? One by hundred into पचपन हजार, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आपका उत्तर आएगा पांच सौ पचास। आप इसको जब ऐड करेंगे फाइनल उत्तर हो जाएगा पचपन हजार पांच सौ पचास और ये हो जाएगा आपका सीपी। क्या हो जाएगा? कॉस्ट प्राइस। क्या आपको ये समझ में आया? ये हो गया आपका कॉस्ट प्राइस। अब इस पे आपको तीन परसेंट गेन है, तो भाई गेन कैसे निकालते हैं? तो सर गेन का परसेंट है तीन, इसको निकालने के लिए तीन बटे सौ इंटू पांच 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 शून्य करना पड़ेगा। शून्य से शून्य कैंसिल, पांच के टेबल से डिवाइड करोगे तो फाइव टू जा टेन। ये काम करो मत करो, क्यों? क्योंकि सर टेन से डिवाइड करना ज्यादा आसान है, बस मल्टीप्लाई करके डेसिमल लगाना है, बिल्कुल ठीक। चलिए मल्टीप्लाई कीजिए, five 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 into three, sir three five जा फिफ्टीन, पांच या एक ऊपर, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, पांच या एक ऊपर, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, छह यहां एक ऊपर, ठीक है। फिर कितना हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर एक कैरी तो सोलह, वन सिक्स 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 पॉइंट, जो कि डिवाइड बाय टेन है तो ये हो जाएगा सोलह सौ सिक्सटी सिक्स दशमलव पांच पैसे, पचास पैसे आपका प्रॉफिट है फिलहाल। अभी आपको सेलिंग प्राइस निकालनी है भाई, तो सेलिंग प्राइस कितनी होगी सर? सेलिंग प्राइस होगी कि पांच हजार पचपन हजार पांच सौ पचास रुपए की गाड़ी है, उसमें आपने प्रॉफिट और जोड़ दिया, तो अब आप आसानी से निकाल सकते हैं पॉइंट फाइव, यहां पे छह, छह और पांच ग्यारह, छह और पांच ग्यारह, एक बारह, पांच और एक छह सात, तो fifty seven thousand two one six दशमलव पचास पैसे होगा आपका फाइनल सेलिंग प्राइस। क्या किया आपने? पहले कार खरीदी, कार खरीदने के बाद एक्सपेंसेस को डील किया, एक्सपेंसेस को डील करने के बाद प्रॉफिट को ऐड किया और अपना फाइनल उत्तर निकाला फिफ्टी सेवन टू वन सिक्स, जो कि है ऑप्शन ए। एक बार कंप्यूटर जी से ऑब्वियसली हम मैच करेंगे बिकॉज उनके आंसर कभी-कभी भटक जाते हैं। हरे रंग का मतलब है हमारे लिए आगे बढ़ने का सिग्नल। तो यहां पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे सवाल क्रमांक 26 की तरफ। ठीक, अब Ramesh buys a scooter at, तो भाई रमेश सॉरी राम जो है उन्होंने एक स्कूटर लिया है तेरह बटे पंद्रह ऑफ इट्स वैल्यू। तो जो भी उनकी वैल्यू थी, जो भी स्कूटर की वैल्यू थी, उसका तेरह बटे पंद्रह हिस्सा उन्होंने उतने में लिया। मान लो अगर स्कूटर की वैल्यू थी पंद्रह हजार, तो उन्होंने तेरह बटे पंद्रह करके तेरह हजार में स्कूटर ले लिया, ठीक है। And sells it for ten percent more than its value. तो आपको वैल्यू नहीं बताई है, लेकिन फिर भी आपको पता है कि जो भी वैल्यू थी असल वैल्यू उससे दस परसेंट ज्यादा पे बेचा है, ठीक है। हिज गेन परसेंटेज इज, सबसे पहले हम मान लेते हैं वैल्यू कितनी होगी। सर वैल्यू को मान लेते हैं एक्स, क्योंकि यही हमारा कनेक्टिंग लिंक है, ये दोनों कनेक्ट कर रहा है, सेलिंग प्राइस को भी कॉस्ट प्राइस को भी। अब जरा कॉस्ट प्राइस की बात करते हैं। कॉस्ट प्राइस में क्या होगा सर, जो भी वैल्यू थी उसका तेरह बटे पंद्रह हिस्सा, thirteen by fifteen X. Selling price की यदि बात करें तो वो बोल रहा है कि जो भी वैल्यू थी, क्योंकि वैल्यू तो उसने पता होगी ना इवैल्यूएट करते समय निकालते समय, उसमें 10% का प्रॉफिट जोड़ लो, तो 10% ऑफ एक्स मतलब x plus ten by ten percent of x मतलब वन बाय टेन एक्स। तो जब आप एलसीएम लोगे आपको मिलेगा इलेवन एक्स बाय टेन। भाई टेन वहां मल्टीप्लाई हुआ, एलसीएम लेने के बाद ऐड हुआ तो इलेवन एक्स बाय टेन, ठीक है। आपको सेलिंग प्राइस पता है, आपको कॉस्ट प्राइस पता है। गेन परसेंट निकालने के लिए पहली बात तो गेन पता होना चाहिए। अब गेन कैसे निकालोगे सर? गेन का फॉर्मूला सिंपल है कि भाई एसपी माइनस सीपी करना पड़ता है। चलिए 15 और 10 का एलसीएम हो जाएगा 30, तो यहां इंटू थ्री, यहां इंटू टू, इलेवन इंटू थ्री करोगे आएगा कितना सर? 33 आएगा, ठीक है। 13 इंटू टू करोगे कितना आएगा सर? आएगा 26x और होल डिवाइड बाय नीचे आएगा 30, माइनस करोगे आपको मिलेगा 7x divide by 30, ये आपका गेन है। तो भाई गेन हो गया 7x बाय थर्टी। उसके बाद टोटल हो गया आपका, क्योंकि आप किस में निकालते हैं हमेशा प्रॉफिट सर? कॉस्ट प्राइस में निकालते हैं, भले एक्चुअल वैल्यू ज्यादा हो, पर क्योंकि हमारे लिए कॉस्ट प्राइस तो यही है, तो अब हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए परसेंटेज निकालने में। एक्स से एक्स कैंसिल, न्यूमरेटर न्यूमरेटर से कैंसिल हो सकते हैं, तो यहां पे आ जाएगा 2, ठीक है। अब आप क्या करेंगे सर, फ्रैक्शन के डिवीजन का नियम होता है कि नीचे जो भी फ्रैक्शन है उसका रेसिप्रोकल हो जाता है, तो कुछ इस प्रकार हो जाना चाहिए। तो ये हो जाएगा 700 डिवाइड बाय 26। अब जब आप इनको डिवाइड करेंगे 700 डिवाइड बाय 26, आप चाहें तो इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, पर डिवीजन में कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। 26 टू जा हो जाएगा कितना सर? 26 टू जा हो जाएगा 52, कितना बचेगा उसके बाद सर? 52 से 70 बचेगा 18, 180, ठीक है। तो 26 इंटू करोगे आप, अ, 26 इंटू कितना करोगे, देखो सॉल्व करके कितना आंसर आ रहा है सर, लगभग ते ऑलमोस्ट आएगा ये, अ, 700 डिवाइड बाय 26, तो भाई 26 टू जा हो जाएगा कितना, 52 है ना, कितना बचेगा सर, 7 की जगह आ जाएगा 6, यहाँ पे बचेगा 180। 26 इंटू एट करो सर, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, आठ यहाँ चार ऊपर, आठ दूनी सोलह, चार बीस, नहीं ज़्यादा हो जाएगा। तो 26 इंटू सेवन करोगे तो कितना आएगा सर, वो शायद आ जाए। 26 इंटू सेवन करोगे तो आपको मिलेगा सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, टू यहाँ फोर ऊपर, सात दूनी चौदह, चार अट्ठारह, एक, ये भी ज़्यादा है। 26 इंटू सिक्स करोगे तो आएगा आपके पास सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, सिक्स यहाँ थ्री ऊपर, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, कितना होगा thirteen fourteen fifteen, one fifty six.
26 पॉइंट समथिंग परसेंट है, जो कि अभी तो मुझे नहीं दिख रहा है मेरे ऑप्शंस में, ठीक है। तो मतलब हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सो 26 पॉइंट समथिंग आ रहा है जो कि नहीं है, तो मोस्ट प्रोबेबली हम आंसर डी को ही मार्क करेंगे। एक और बार अगर आप चाहें तो कैलकुलेशन चेक कर सकते हैं, मेरे हिसाब से तो हमने कैलकुलेशन में कोई एरर नहीं किया है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं कंप्यूटर जी के साथ, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन डी, मतलब हम और कंप्यूटर जी सही चल रहे हैं। हरे रंग का मतलब है हमारे लिए आगे बढ़ने का सिग्नल। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक 27 क्या बोल रहा है आपसे, when 40% percent of a number, एक नंबर है उसका 40% आपने ऐड किया किसमें, 75 में, ठीक है, फिर उसे मल्टीप्लाई किया किससे, 4 से, और ऐसा करने पे आपका जवाब कितना आया, 1200। तो आपको बताना है कि नंबर क्या है। सर नंबर को मान लेते हैं x, ठीक है, उसका चाहिए आपको 40 परसेंट, तो निकालिए 40 परसेंट, तो 40 बटे सौ इंटू एक्स, ठीक है। उसमें ये जो आपका 40 परसेंट आया उसमें आप क्या ऐड कर रहे हैं, 75 ऐड कर रहे हैं, और फिर उस पूरे को आप 4 नामक संख्या से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो आपका जवाब आ रहा है 1200, 1200। चलिए सबसे पहले तो जो बाहर 4 है जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो साइड चेंज करेगा तो डिवाइड करेगा, तो उसको वहां भेज दूं, ठीक है सर। और साथ में एक और काम कर रहा हूं मैं, ये 40 और 100 को कैंसिल करके 2 बाय फाइव लिख रहा हूं, तो 2 by five of x plus seventy five is equal to 1200 divide by 4, क्योंकि 4 यहां मल्टीप्लीकेशन में साइड चेंज करेगा तो डिवीजन। कैंसिल करोगे आप इनको तो 4 यहां पे हो जाएगा 3, तो आपका आंसर आएगा 300, क्योंकि 4 3 इज 12। अब यहां पे ध्यान दें, टू एक्स बाय फाइव जो ये प्लस सेवेंटी फाइव है वो भी जाएगा उस तरफ तो हो जाएगा माइनस सेवेंटी फाइव, तो टू एक्स बाय फाइव हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव के बराबर। अब आप क्या करेंगे सर, अब हम ये करेंगे, ये फाइव होगा मल्टीप्लाई, टू होगा डिवाइड, ताकि हम x की वैल्यू पता लगा सके। चलिए तो x हो जाएगा two twenty five into five whole divide by two. दो ऑप्शन, या तो पहले डिवाइड कर लो या पहले मल्टीप्लाई कर लो, दोनों में से जो भी ऑप्शन आप लेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, पांच या दो ऊपर, फाइव टू ज़ा टेन, इलेवन ट्वेल्व, टू यहां एक ऊपर, फाइव टू ज़ा ten, one eleven, one one two, five divide by two, तो यहां पे हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, और कितना टू फाइव ज़ा टेन, और साथ में हो जाएगा यहाँ पे ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर और पॉइंट फाइव, तो फाइव सिक्सटी टू पॉइंट फाइव आ रहा है हमारा आंसर, मतलब ऑप्शन डी होना चाहिए हमारा उत्तर इस प्रश्न का एक बार देख लेते हैं। तो ऑप्शन डी है हमारा यहाँ पे आंसर, जो कि हमारा भी उत्तर आया है भाई 562.5 कंप्यूटर जी का हरा रंग मतलब हमारे लिए आगे बढ़ने का सिग्नल। तो हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे सवाल क्रमांक 28 की तरफ, ठीक है। दो candidate contested for a post, ठीक है, दो कैंडिडेट जिन्होंने एक इलेक्शन में किसी पोस्ट के लिए कंटेस्ट किया, ठीक है। अब उसके बाद वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे हो ये रहा है कि 85 85 votes were called were declared invalid, अर्थात जितने भी वोट पड़े 500, 1000, 2000, 50000, उसमें से पिचासी वोटों को हटा दिया जाएगा क्योंकि इन वोट्स को इनवैलिड मान लिया गया है। हो सकता है किसी ने गलत तरीके से वोट दे दिया हो, किसी और के प्रमाण पत्र पे वोट दे दिया हो, तो जो भी कहानी रही हो वो तो हमें यहाँ पे चर्चा का विषय नहीं है, लेकिन विषय का चर्चा ये है कि भाई 85 वोट हटा दिए गए, ठीक है। अब the winner secured 60% of the votes and win by 78 votes, ठीक है। Total number of votes polled were, ठीक है। अब मान लो टोटल वोट्स जो थे उनको आपको क्योंकि पता करना है तो वो है x। <clears throat> इस x में से हम क्या ये 85 वोट्स को हटाएंगे? जी हाँ सर बिल्कुल, क्योंकि ये वोट्स तो इनवैलिड हैं तो किसी के हिस्से में नहीं जाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली पूरा जो मामला है वो है 85, लाइक x माइनस 85 वोट्स का, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि यहां ले लो x, उसके बाद जो उत्तर आएगा उसमें 85 ऐड कर देना, ऐसा भी आप कर सकते हैं। चलो हम मान लेते हैं कि ये वोट्स हैं x और टोटल वोट्स से आपके कैलकुलेशन आसान करने के लिए x प्लस 85, क्यों मतलब ये वो वोट थे जिनकी यहाँ पे गणना हुई है, मतलब जिनके हिसाब से जीत हार डिसाइड हुआ, और वो 85 वो वोट है जो कि कैंसिल कर दिए गए, तो उनको जब आप ऐड कर लोगे आपको टोटल फाइनल वोट निकालने में आसानी होगी। और ये हमने क्यों किया, क्योंकि भाई हमें कैलकुलेशन करने में दिक्कत ना हो। अब भाई ये जो पूरे वोट पड़े ये दो पक्षों के बीच में पड़े हैं, ठीक है। पहले पक्ष को मिले हैं 60% वोट। अब अगर पहले पक्ष को 60% मिले तो दूसरे पक्ष को कितने मिले होंगे सर, बचे हुए मतलब 40% वोट्स, ठीक है। 60% वोट कैसे निकालोगे सर, 60% ऑफ एक्स और यहां है 40% ऑफ एक्स। अगर इसको आप सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा थ्री बाय फाइव एक्स, यहां हो जाएगा टू बाय फाइव एक्स। अब भाई एक इंसान जीता है एक हारा है, तो जो जीतने हारने का है वो फर्क कितना है सर, ये रहा 78 वोट्स। तो जीतने हारने का फर्क, हारने का फर्क कैसे निकालोगे सर, माइनस करके, तो three x by five minus two x by five is equal to seventy eight. Solve करेंगे आप, एक्स बाय फाइव आएगा 78 के बराबर, x आ जाएगा 78 इंटू फाइव के बराबर। जब आप मल्टीप्लाई करेंगे आपका उत्तर कितना आएगा सर, एट फाइव फोर्टी, जीरो यहां फोर ऊपर, और सेवन फाइव थर्टी फाइव और चार और तो थर्टी नाइन, तो तीन सौ नब्बे यहाँ पे वोट्स थे, ठीक है। तो क्या हमारा जवाब 390 वोट्स है? नहीं सर, इन 390 वोट्स के साथ पिचासी वोट वेस्ट भी हुए हैं तो उनको भी ऐड किया जाएगा। तो टोटल वोट जो पड़े होंगे वो होगा 390 और पिचासी और, तो यहाँ पे पांच, आठ और आठ सोलह, एक सत्रह, तीन और एक चार, तो आपका जवाब होना चाहिए ऑप्शन सी 475। क्या होना चाहिए आपका जवाब? ऑप्शन सी 475। कैसे आया? हमने पहले निकाला कि भाई जितने वोट जो कि गिने गए थे उनको मान लिया x और टोटल वोट को मान लिया था x प्लस एटी फाइव, ठीक है। तो जितने वोट जिनकी गणना हुई है उसके दो हिस्से, क्योंकि दो परिवार थे, दो कैंडिडेट थे बेसिकली, एक को 60 एक को 40। आपने निकाला दोनों के बीच का गैप कितना है भाई, 78 वोट से जीता है, मतलब वही गैप होगा, उसको आपने माइनस करके अपना आंसर निकाला है। एक बार हम कंप्यूटर जी के साथ वेरीफाई भी कर लेंगे कि हमारा जवाब सही आ रहा है या फिर नहीं। अब ऑप्शन सी 475 हमारा उत्तर सही है, मतलब हमने सही सॉल्व किया है, हमारा आंसर और कंप्यूटर जी का आंसर मैच हो रहा है। हरे रंग के साथ कंप्यूटर जी का ये सिग्नल कि आप आगे बढ़ सकते हैं, धन्यवाद। आगे बढ़ने के लिए हमारा सवाल है सवाल क्रमांक 29, अच्छा सवाल है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, if x is z percent of y, ठीक है, क्या बोल रहा है, x जो है वो y का कुछ परसेंट है। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आप बोल रहे हैं 8 और 40, तो ये जो 8 है ना, ये 40 का कितना परसेंट है, ये 40 का 20 परसेंट है। मतलब अगर आप 40 का 20 परसेंट निकालोगे तो आपका जवाब कितना आएगा, 8। ऐसे ही y का जवाब z परसेंट निकालेंगे तो आपको मिलेगा x। अच्छा, y का z परसेंट कैसे निकालते हैं सर? Y का z परसेंट निकालने का तरीका है, जैसे 40 का अगर आप निकाल रहे हैं 20 परसेंट तो कैसे निकालते हैं सर, ये z परसेंट किसका, y का, तो ये हो जाएगा आपका x के बराबर, ठीक है। अब आपको बताना है y will be how much percent of x। अब आपको उल्टा करना है, तो उल्टा कैसे करेंगे सर? उल्टा हम ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास यही है जो है, तो हम इन दोनों को वहां भेज देंगे, आपको मिलेगा y equal to hundred x upon z, ऐसे ही कुछ मिलेगा, है ना। तो ये हो गया y की वैल्यू कितनी, हंड्रेड एक्स अपॉन z, ये है y की वैल्यू। अब y का परसेंटेज निकालना है किसके टर्म्स में, x के टर्म्स में। तो पहले ये पता लगाओ y है कितना, तो सर y है यहां पे हंड्रेड एक्स अपॉन z। अब इसका कंपैरिजन किससे करना है, तो सर इसका कंपैरिजन करना है या फिर इसका मापदंड करना है x से, और परसेंट निकालने के लिए इंटू हंड्रेड। भाई y x का कितना परसेंट है ये आप कैसे निकालते हैं कि y upon x into hundred, भाई परसेंट ऐसे निकालते हैं ना, तो जो y की वैल्यू थी हमने वो पुट कर दी। यहां पे x x क्योंकि न्यूमरेटर में है तो वो कैंसिल हो जाएगा, 100 से 100 का मल्टीप्लीकेशन होगा तो दस हजार हो जाएगा, whole divide by z percentage.
अब यदि आप सोच रहे हैं कि आपको यह समझ नहीं आए तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, हम दोबारा एक बार देख लेते हैं। देखो, हमें बोला गया था कि x और y में क्या कनेक्शन है कि x, y का z परसेंट है। उदाहरण के तौर पर 8 जो है वो 40 का 20 परसेंट है, ठीक है। अब इतनी जानकारी हमें दी गई थी, अब हमें उल्टा करने को बोला था कि आप x से y जाइए, तो पहले हमने y की वैल्यू पता करी, तो y की वैल्यू हमें मिली कितनी, 100x बटे z के बराबर। अब इस y की वैल्यू को y x के परसेंटेज में निकालने के लिए हमें परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जो कहता है कि जो भी आपकी वैल्यू है उसको जिससे आप कंपेयर कर रहे हैं उससे डिवाइड कीजिए और मल्टीप्लाई बाय 100 कीजिए, तो आपको आपका परसेंटेज मिल जाता है। उदाहरण के तौर पे आपके एग्जाम में कितने परसेंट आए, तो जितने का एग्जाम, जितने मार्क्स आपने लाए थे, जितनी वैल्यू थी, डिवाइड बाय जितने जिससे कंपेयर करना था टोटल से और इंटू हंड्रेड, तो वही हमने यहां पे किया। और ऐसा करने के बाद हमारा आंसर आया दस हजार बाय जेड परसेंट, जो कि होगा हमारा ऑप्शन, एक मिनट सॉरी, ऑप्शन ए में देखो एक जीरो कम है, जल्दबाजी में गलती मत करना, ऑप्शन डी होगा हमारा सही आंसर कि दस हजार बाय जेड परसेंट होना चाहिए हमारा उत्तर। एक बार हम कंप्यूटर जी के साथ भी वेरीफाई कर लेते हैं कि हमारा उत्तर सही है या फिर नहीं। ऑप्शन डी यहां पे सही आ रहा है कि भाई दस हजार बाय जेड परसेंट है, और जैसे ही ऑप्शन यहां पे दिखता है हरा रंग जलता है तो मेरे मन में खुशी होती है कि हम और आप अत्यंत ही तेज एवं तीव्र गति से आगे बढ़ सकते हैं। सवाल क्रमांक तीस, Mohan purchased oranges at rate of eight oranges for rupees six. ठीक है, क्या किए मोहन ने, संतरे लिए कितने कि भाई आठ ऑरेंज के छह रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है, and sold the whole at the rate of तीन ऑरेंज पांच रुपए के, ठीक है, कितने ऑरेंज, तीन ऑरेंज पांच रुपए के। The net gain is two eighty six, net gain कितना है 286 है। तो आपको बताना है कि भैया उनको कितने उन्होंने ऑरेंजेस खरीदे थे, कितने ऑरेंजेस उन्होंने खरीदे थे। चलिए यहां ध्यान दीजिए, पहले हम बात करते हैं कॉस्ट प्राइस की। सर कॉस्ट प्राइस है आठ ऑरेंज का, आठ ऑरेंज का छह रुपए, ठीक है, आठ ऑरेंज का छह रुपए। तो मुझे बताएंगे एक ऑरेंज का दाम कितना? <clears throat> सर एक ऑरेंज का दाम होगा भाई आठ ऑरेंज के छह रुपए थे तो एक ऑरेंज का हो जाएगा छह बटे आठ अर्थात तीन बटे चार। चलिए अब बात करते हैं हम किसकी, सेलिंग प्राइस की, ठीक है। सेलिंग प्राइस कितनी है सर? सेलिंग प्राइस है तीन ऑरेंज की पांच रुपए, ठीक है, ठीक है। तो ये हो जाएगा एसपी ऑफ वन, ये हो जाएगा सीपी ऑफ वन ऑरेंज, है ना, ये ध्यान रखना। यहां पे सीपी है, ये ऑरेंज है, ठीक है, ऑरेंज ओ आर लिख रहा हूं मैं, जीरो नहीं है वो। तीस, तीन ऑरेंजेस की पांच रुपए है सेलिंग प्राइस, तो एक ऑरेंज की होगी पांच बटे तीन, कितनी होगी एक ऑरेंज की सेलिंग सेलिंग प्राइस कितनी? पाँच बटे तीन। अब देखो ऑरेंज वो लाए कितने थे वही आपको पता करना है। तो हमने मान लिया ऑरेंज की संख्या है एक्स, और हमने ये भी मान लिया कि जितने ऑरेंज लाए गए थे वो पूरे के पूरे बेचे गए, ठीक है। अब एक बात बताओ, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस में जब गेन होता है तो हम क्या करते हैं? सर गेन निकालने के लिए हम हमेशा करते हैं एसपी माइनस सीपी, परंतु किंतु ये जो एसपी है ये तो एक ऑरेंज की है और जो सीपी है वो भी एक ऑरेंज की है, तो पहले हमें टोटल एसपी और टोटल सीपी निकालना पड़ेगा। भाई गेन हुआ था 286, अब 286 आया कैसे होगा भाई? पूर्णतः कितने पैसे कमाए माइनस पूर्णतः कितने पैसे दे के आए थे हम ऑरेंज खरीदने के लिए। तो भाई एक्स क्वांटिटी थी, एक का सेलिंग प्राइस फाइव बाई थ्री, तो पूर्णतः कितने पैसे कमाए होंगे सर? पांच बाय तीन था एक का प्राइस, क्वांटिटी था एक्स तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस थ्री बाय फोर था एक का प्राइस और क्वांटिटी है एक्स तो हमने वो भी माइनस कर दिया, तो 286 इक्वल टू ये हमारी इक्वेशन होनी चाहिए। क्या आपको इक्वेशन समझ में आई? क्या करना है वो समझ में आया? यस सर। अब लेंगे आप एलसीएम तो इंटू फोर और ये होगा इंटू थ्री। ये हमने क्यों किया? बिकॉज भाई 286 पूरा काम करने के बाद, मतलब पूरे संतरे खरीदने के बाद और बेचने के बाद का प्रॉफिट है, तो पूरा पूरा सामान लेना है, आधा कुछ नहीं छोड़ना है। ये हो जाएगा 286 इक्वल टू कितना सर? 20x minus nine x whole divide by twelve, तो आपका हो जाएगा 286 is equals to eleven x by twelve. Twelve जाएगा ऊपर और 11 आएगा नीचे, ताकि आप आसानी से x की वैल्यू पता कर सके। 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू। एक बात बताऊं, जब भी नंबर्स डिवाइड हो रहे हैं मतलब समझ लो कि आप लगभग ऑलमोस्ट सही ट्रैक पे हो, क्योंकि नंबर डिवाइड हो रहे हैं मतलब आप परफेक्ट जा रहे हो लगभग। 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू और 11 सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, यही होगा। ये सर चलो 26 इंटू बारह करना है और आपको मिल जाएगा कितनी क्वांटिटी खरीदी गई थी। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू यहां वन ऊपर, टू टू ज़ा फोर, वन फाइव और यहां पे है साथ में 26, तो दो छह और पांच ग्यारह, दो और एक तीन, तीन सौ बारह संतरे ऑरेंजेस खरीदे गए थे, जिनको अलग अलग प्राइस पे खरीदा गया, कुछ अलग ही नाप तोल के बेचा गया। भाई तीन तीन ऑरेंज पांच रुपए के चलाने में आसान होगा ना, कहीं भी मार्केट में ले लो पांच रुपए के तीन ऑरेंज, पांच रुपए के तीन ऑरेंज, तो कितना इजीली बिक जाएगा और खुले पैसे मिल जाएंगे। भाई पांच रुपए दोगे तीन ऑरेंज ले जाओगे, दस रुपए दोगे छह ले जाओगे, तो गणित भी आसान, बेचना भी आसान, पर लेकिन खरीदते समय थोड़ा उल्टा हिसाब रहा इनका। चलिए तीन सौ बारह रुपए थी हमारी क्वांटिटी और कुल मिलाकर उस, उस व्यापारी को सब कुछ बेचने के बाद, खरीदने का पैसा चुकाने के बाद दो सौ छियासी रुपए का मुनाफा हुआ है। अब हम एक काम करेंगे, हमारे कंप्यूटर जी से आग्रह करेंगे कि वो हमें हमारा जवाब बताएं कि सही है या फिर नहीं।
ऑप्शन सी कंप्यूटर जी के हिसाब से भी सही आ रहा है, मतलब हमने सही सॉल्व किया है। ऑप्शन सी 312 हमारा जवाब सही है, आपका भी यही आया होगा, ऐसी मेरी आशा है। हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब सवाल क्रमांक 31 है हमारा कि सुरेश नामक व्यक्ति ने क्या किया, 20 लीटर दूध खरीदा, ठीक है, कितने रुपए के हिसाब से, पांच रुपए लीटर के हिसाब से। तो याद रखने वाली बात क्या है, 20 लीटर पांच रुपए के हिसाब से। अब भैया सुरेश ने सोचा कि इसमें इसको बेचना है हमें, लेकिन उन्होंने पहले क्या सोचा कि इसमें थोड़ा सा पानी मिला लिया जाए, और पानी मिलाने के बाद जो क्वांटिटी थी वो हो गई 24 लीटर, ठीक है। अब अगर <clears throat> सुरेश को 32 परसेंट प्रॉफिट कमाना है तो ठीक है, उनको कितने रुपए में दूध बेचना चाहिए। तो सबसे पहले आप निकालेंगे क्या, कॉस्ट प्राइस, वो कितनी हो जाएगी सर, वो हो जाएगी 20 इंटू पांच, अर्थात कितना सर, फाइव टू टेन, मतलब सौ रुपए, है ना जी सर। अब इन्होंने क्या किया, उसमें इन्होंने प्रॉफिट परसेंट कितना सोचा है, बत्तीस परसेंट, तो प्रॉफिट का अमाउंट कितना होगा सर, वो होगा बत्तीस बटे सौ, क्योंकि सौ रुपए है कॉस्ट प्राइस इंटू सौ, बेसिकली बत्तीस। तो आपकी सेलिंग प्राइस हो गई एक सौ बत्तीस रुपए। अब सोचने वाली बात यह आपको बताना है कि रेट क्या होगा दूध का, मतलब एक लीटर का रेट कितना होगा। सर आसान है, 20 लीटर दूध था, 132 का है, तो 132 डिवाइड बाय 20 कर दीजिए। परंतु किंतु यहां पे उन्होंने भाई पानी ऐड करके दूध कितना कर दिया है, तो उनके पास बेचने के लिए 24 लीटर दूध उपलब्ध है, तो वो 24 लीटर बेचेंगे। किस प्राइस पे, उनको कुल मिला के कितने रुपए कमाने हैं, 132 कमाने हैं, तो भाई 132 रुपए आपको मिलने चाहिए। 24 लीटर आपके पास दूध है, तो एक लीटर कितने में बेचोगे ये आपको बताना है। डिवाइड करो सर, टू से कैंसिल करेंगे तो यहां पे आएगा टू सिक्स ट्वेल्व, टू सिक्स ट्वेल्व, ठीक है, यहां पे आएगा ट्वेल्व अगर मैं गलत नहीं हूं तो, है ना। फिर से आप टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी थ्री और यहां हो जाएगा सिक्स, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करेंगे, आपका उत्तर आएगा five point five rupees per litre. तो देखा जाए तो उन्होंने 50 पैसे ही बढ़ाए, जो कि असल में है दस, पचास पैसे ही बढ़ाए, जो कि असल में केवल कितना, जो कि है केवल दस परसेंट, ठीक है। परंतु किंतु क्योंकि उन्होंने पानी मिला दिया है तो उनका मुनाफा बत्तीस परसेंट उन्हें मिलेगा। तो ऑप्शन बी होना चाहिए हमारा सही उत्तर। एक बार हम कंप्यूटर जी से वेरीफाई कर लेते हैं। कंप्यूटर जी का उत्तर भी आ रहा है ऑप्शन बी, मतलब हम करेंगे यहां पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर, क्योंकि हरा सिग्नल मिल गया हमें। देखिए बिना हरे सिग्नल के आगे बढ़ना गलत बात है, ट्रैफिक रूल्स फॉलो करते हैं हमेशा हम, ठीक है। चलिए थोड़ा सा ज्ञान था यहाँ पे आपके लिए। दीपक की बात हो रही है भैया, दीपक जो है वो दीपक जी क्या कर रहे हैं, उजाला कर रहे हैं किस तरीके से। उन्होंने चावल खरीदे कुछ एक क्वांटिटी में, जो कि बारह सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीदे गए, ठीक है। अब उन्होंने देखा चावल खरीदने के बाद जब सारे बोरे खुले होंगे तो उन्होंने देखा कि भाई इसमें से 20 परसेंट चावल तो स्पॉइल्ड है, अर्थात खराब है, ठीक है। अब he mixes the impurities to make it again that much quantity. अब जैसे मान लो यहाँ पे उन्होंने 10 बोरे खरीदे थे, ठीक है, तो आठ बोरे सही निकले, दो बोरे खराब निकले, मान लो, ठीक है। अब अगर दो, उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये आठ बोरे में ये दो बोरे डाल के, मतलब सब एक साथ पूरे जमीन पे फैला के ऐसे पहाड़ बना के मिक्स कर दिया, ठीक है। तो पता ही नहीं चल रहा है कहाँ इंप्योर है कहाँ प्योर है, दोनों को मिक्स कर दिया, मतलब अभी भी वो कितना है बेचेंगे सर, अभी भी वो आठ और दो दस, मतलब दस ही बेचेंगे, ठीक है। तो क्वांटिटी में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। तो ये बात का बेसिकली स्टेटमेंट का मतलब ये है कि नो चेंज इन क्वांटिटी। वरना अक्सर इंसान क्या लगता है, सोचता है ए भैया बीस परसेंट खराब था इसको हटा दिया होगा तो उसको हमें हटाना पड़ेगा। नहीं, यहाँ पे सवाल में साफ साफ लिखा है कोई चेंज नहीं है। At what price should he sell the rice to gain दस परसेंट। अब सीधे सीधे हिसाब है कि भाई बारह सौ में खरीदा था, दस परसेंट प्रॉफिट कमाना है तो मतलब अमाउंट में हो गया दस परसेंट एक सौ बीस, तो बत्तीस सौ तेरह सौ बीस रुपए का आपका प्राइस होगा, ठीक है। अब तेरह सौ बीस रुपए पर क्विंटल के हिसाब से खरीदा था तो ये तेरह सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल होगा, तो एक क्विंटल का प्राइस कितना, वन कितना हो जाएगा डिवाइड बाय हंड्रेड करने पे तेरह दशमलव दो पर केजी, ठीक है। सर हमें कैसे पता कि वो कितने क्विंटल है, हमें नहीं पता। ये रेट पर क्विंटल का था तो ये जो नया बेचने का रेट है वो भी पर क्विंटल है। हमने खाली क्विंटल से केजी तक जाने का प्रयास किया क्योंकि एक क्विंटल में सौ केजी होता है शायद, तो डिवाइड बाय हंड्रेड करके हमने प्राइस निकाल दिया तेरह दशमलव दो, ठीक है। तो सवाल था तो घुमाने के लिए कि भैया स्पॉइल्ड है तो इंसान हो सकता है माइनस कर दे, x minus twenty percent of x करके पूरा सवाल सॉल्व करे, परंतु यहाँ पे वो सब नहीं करना है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर हमारा क्या है, थर्टीन पॉइंट टू हमारा आंसर आ रहा है, बुक में भी यही है, मतलब हमने जो निकाला वो भी यही है। ग्रीन सिग्नल भी मिल चुका है। आगे बढ़ेंगे हम, तैंतीसवां सवाल thirty three. If the commission of ten percent is given on mark price the gain is sixty percent. अर्थात जो भी आपका मार्क प्राइस था उस पर कमीशन कह लो या डिस्काउंट कह लो वो दस परसेंट दिया जाए तो आपको गेन कितना होगा, साठ परसेंट होगा। तो मान लीजिए आपका मार्क प्राइस है एक्स, ठीक है, कमीशन है टेन परसेंट, ठीक है, उसके बाद फिर गेन है सिक्सटी परसेंट, ठीक है, और द कमीशन इज ट्वेंटी, आप बोल रहे हैं कि अगर ट्वेंटी परसेंट कमीशन दिया है तो गेन कितना होगा। तो गेन निकालने के लिए पहले आपको हमेशा कॉस्ट प्राइस पता होनी चाहिए, क्योंकि गेन या लॉस जो भी कैलकुलेट होता है वो किस पे होता है, वो होता है हमेशा कॉस्ट प्राइस पे। तो उसके पहले हम निकालेंगे सेलिंग प्राइस। अब सेलिंग प्राइस कैसे निकालोगे सर, एक्स थी मार्क प्राइस, ठीक है, उसमें से दस परसेंट कमीशन या फिर दस परसेंट डिस्काउंट दे दिया तो वो माइनस हो जाएगा, ठीक है भाई, अगर मान लो मार्क प्राइस थी 100, 10 परसेंट माइनस कर दिया तो अब कितना हो जाएगा sir, x minus ten percent of x करेंगे यदि हम, तो सॉल्व करके हमारा उत्तर आना चाहिए कितना, नाइन एक्स बाय टेन। ठीक है, क्या आपको यह समझ में आया? जी सर। चलिए सेलिंग प्राइस आ गई आपके पास। अब आप क्या निकालेंगे, अब आपको पता है कि भाई गेन परसेंट कितना है सर, गेन परसेंट है साठ परसेंट। ठीक है, मतलब कॉस्ट प्राइस में जो भी आपकी कॉस्ट प्राइस थी, ठीक है, उसमें जब आपने साठ परसेंट जोड़ा, ठीक है, sixty percent of cost price, तब आपको ये वाला दाम मिला। ठीक है, कॉस्ट प्राइस में जब आपने साठ परसेंट जोड़ा तब आपको वो वाला प्राइस मिला है। ठीक है, चलिए अब ये कैसे सॉल्व करेंगे सर, मान लेते हैं इसको y plus sixty percent of y is equal to nine x upon ten. ठीक है, चलिए यहां पे हो जाएगा y plus sixty percent मतलब sixty by hundred into y. Cancel करेंगे आप शून्य से शून्य, मैं दस कैंसिल नहीं कर रहा हूं क्योंकि वहां पे भी दस है तो कैलकुलेशन करने में आसान होगा। ठीक है, तो नाइन एक्स बाय टेन। चलिए यहां पे अब आप क्या कर रहे हैं, अब आप जब एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा सोलह y upon ten equal to nine x upon ten. दस से दस कैंसिल क्योंकि दोनों नीचे है डिनोमिनेटर में तो कैंसिल हो जाएंगे। Y आएगा मतलब आपका कॉस्ट प्राइस आएगा नाइन एक्स बाय सिक्सटीन। कितना आएगा cost price sir, cost price आएगा नाइन एक्स बाय सिक्सटीन। क्या आपको ये समझ में आया? और ये क्यों जरूरी है ये समझ में आया, क्योंकि कॉस्ट प्राइस निकालोगे तभी आप दूसरे वाले केस का गेन परसेंट निकाल पाओगे। अगर आपको समझ आ गया तो मैं इसे हटाने के लिए आपकी परमिशन चाहूंगा, बिकॉज मेरे पास सॉल्व करने के लिए स्पेस थोड़ी कम है। यदि आप देखना चाहें तो एक बार देख सकते हैं। I am waiting. चलिए, तो पहला वाला केस हमने सॉल्व करके इतनी जानकारी निकाली कि हमारी कॉस्ट प्राइस है कितनी, नाइन एक्स बाय सिक्सटीन। चलिए अब बात करते हैं दूसरे केस की। दूसरे केस में यह हो रहा है कि आपका मार्क प्राइस तो एक्स ही है, ठीक है, उस पे आपने अब की बार कमीशन दिया है बीस परसेंट, ठीक है, और आपको निकालना है गेन कितना होगा। और आपकी सहायता के लिए भाई क्योंकि सेम ही चीज है, मार्क प्राइस भी सेम है तो कॉस्ट प्राइस भी सेम ही रहेगा, तो नाइन एक्स बाय सिक्सटीन है आपकी कॉस्ट प्राइस। आपको कॉस्ट प्राइस पता है, सेलिंग प्राइस आप निकाल सकते हैं, तो फिर प्रॉफिट परसेंट निकालना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो पहले हम निकालते हैं सेलिंग प्राइस कितना होगा। सर सेलिंग प्राइस होगा x minus twenty percent of x, क्योंकि भाई सेलिंग प्राइस कैसे आता है, मार्क प्राइस में से आप कमीशन या डिस्काउंट माइनस करते हैं तो आपको सेलिंग प्राइस मिलता है। तो ट्वेंटी परसेंट मतलब twenty by hundred into x. अब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको मिलेगा एट्टी एक्स बाय हंड्रेड, और अगर आप कैंसिल करना चाहें तो फोर एक्स बाय फाइव भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, आपको एसपी मिल गया, आपको सीपी पता है, गेन कैसे निकालते हैं या प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, तो प्रॉफिट या गेन निकालने का फॉर्मूला है एसपी माइनस सीपी, अर्थात four x by five minus कितना नाइन एक्स बाय सिक्सटीन। चलिए अब इनको माइनस करेंगे, 16 और 5 का एलसीएम, सर 16 दूनी बत्तीस, नहीं 16 तिया 16 पंजे ही करना पड़ेगा, उससे छोटा दिख नहीं रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा 16, यहाँ पे आ जाएगा 5। चलिए 16 इंटू चार करोगे आपको मिलेगा कितना sir sixty four x, nine five से करोगे फोर्टी फाइव एक्स, और 16 इंटू पांच जब आप करेंगे आपका आंसर आएगा 80। ठीक है, तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा कितना sir sixty four x minus forty five x, चौदह में से पांच गया नौ <clears throat> और <clears throat> पांच में से चार गया तो एक, क्योंकि आपने कैरी किया था एक, तो उन्नीस एक्स बटे अस्सी हो जाएगा आपका प्रॉफिट। क्या सिर्फ हमें प्रॉफिट निकालना था? नहीं सर, हमें तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है गुरुवर। तो गुरुवर के आदेश का पालन करते हुए प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालेंगे सर? उन्नीस एक्स बटे अस्सी whole divide by nine x by sixteen, मतलब आपका कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड। अब देखो एलसीएम में जब आप फ्रैक्शन को डील कर रहे हैं तो जो न्यूमरेटर है उससे न्यूमरेटर कैंसिल हो जाता है, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल हो सकता है। अब होगा क्या यहाँ पे सर 19 है और यहाँ पे नीचे 9 है। अब ये मत करना कि इसका 9 और 19 का 9 कैंसिल कर दो, ऐसा नहीं कर सकते भाई साहब, 19 और 9 में फर्क है। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे, तो 19 अपॉन 5 इंटू नाइन इंटू हंड्रेड होना चाहिए आपका परसेंटेज। ये 5 और ये कितना हो जाएगा 20, 19 दूनी करोगे आपको मिलेगा 380 होल डिवाइड बाय 9। सॉल्व करो सर, नौ चौके छत्तीस, बिल्कुल ठीक, बचेगा कितना दो, तो नौ दूनी अट्ठारह, बिल्कुल ठीक, कितना बचेगा उसके बाद सर नौ दूनी अट्ठारह कर लेंगे तो हमें बचेगा दो, तो I think forty two two by nine percent होना चाहिए हमारे इस प्रश्न का उत्तर। क्या हमारे पास ऑप्शंस में ये वैल्यू है? यस सर, तो मेरे हिसाब से ऑप्शन ए सही जवाब है, क्योंकि हम यहाँ पे <clears throat> मल्टीप्लाई करके देख चुके हैं और जो मिक्स फ्रैक्शन में आ रहा है उसको मिक्स में लिख चुके हैं। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे हमारा उत्तर, हमारा उत्तर और कंप्यूटर महाशय का उत्तर बिल्कुल सेम आ रहा है, ऑप्शन ए। हम करेंगे उसको मार्क और फिर उसके बाद स्क्रीन करेंगे क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक चौंतीस, thirty percent three thirty point eight percent of seven forty five is same as which of the following. ठीक है, अब यहाँ पे आपको बेसिकली दो स्टेटमेंट है जिनको कंपेयर करना है। तो पहले हम देख लेते हैं thirty percent of thirty point eight percent of seven forty five को आप कैसे लिखेंगे सर? ये लिखा जाएगा थर्टी पॉइंट एट परसेंट मतलब whole divide by hundred into seven forty five.
ठीक है, अब जरा आप अपने ऑप्शंस की ओर ध्यान दीजिए। ऑप्शन में सब जगह 3.08% है। क्या है? 3.08%। तो मुझे आप ये बताइए कि किसी भी चीज का अगर आप 3.08% निकाल रहे हैं तो कैसे निकालेंगे? तो भाई ये बराबर है किसके? ये है सर बराबर 3.08% के ऑफ समथिंग। ठीक है, तो 3.08 whole divide by 100 into this something हमें करना है। क्या आपको यह समझ में आ रहा है? मैंने आंसर से क्या पिक किया कि भाई 3.08% तो है, लेकिन किसका वो अब हमें पता करना है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पहले हम जो ऊपर डेसिमल है उनको ठीक करते, तो यहाँ पे हो जाएगा 308 अपॉन थाउजेंड, है ना, डेसिमल से एक शिफ्ट हुआ और यहाँ पे अपॉन थाउजेंड हो गया, इंटू हो गया 745, ठीक है, यहाँ पे हो गया आपका 308 और नीचे आ जाएगा कितना सर, 1 2 3 4 जीरो आ जाएँगे, क्योंकि ऊपर से आप डेसिमल को दो प्लेस शिफ्ट करोगे, जब आप ऊपर से दो प्लेस शिफ्ट करोगे तो नीचे से दो एक्स्ट्रा जीरोस लगाने पड़ते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दो, न्यूमरेटर में यहाँ पे ये दोनों वैल्यूज कैंसिल इनटू डैश, ठीक है। अब ये जो 10,000 है वहाँ अकेले बोर हो जाएगा क्योंकि भाई दूसरा तो फिलअप है, तो इसको आप यहाँ भेज देंगे तो ये है one upon thousand into seven forty five into ten thousand होना चाहिए हमारा, ठीक है, कैलकुलेशन। और ये किसके बराबर है? ये है फिलअप के बराबर जो हमें भरना है। अब क्या करोगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएँगे, एक दो तीन, तो आपका जवाब कितना आया 7450। कितना है आपका जवाब? 7450। मतलब अगर मैं आपको सीधे सीधे ट्रिक बताऊँ तो ट्रिक कुछ ऐसी है कि जब आप यहाँ पे परसेंटेज में एक डेसिमल शिफ्ट कर रहे हैं तो जिसका परसेंटेज निकाल रहे हैं उसमें एक शून्य बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। वहाँ पे कम करोगे तो बैलेंस करने के लिए यहाँ बढ़ाना पड़ेगा, वहाँ पे बढ़ा दोगे तो बैलेंस करने के लिए यहाँ पे कम करना पड़ेगा, यदि दोनों चीजें आपस में बराबर हैं तो, ठीक है। चलिए एक बार हम कंप्यूटर जी से पूछ लेते हैं उनका जवाब क्या आ रहा है, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। कंप्यूटर जी का आंसर आ रहा है ऑप्शन डी, मतलब हमने और कंप्यूटर जी ने सही सॉल्व किया है। हरे रंग का मतलब है आगे बढ़ने का हमारे लिए परमिशन। सवाल क्रमांक 35 देख लेते हैं अब। 78% ऑफ थाउजेंड, थाउजेंड का 78% निकाल रहे हैं और उसमें जोड़ा जा रहा है 69% ऑफ 500, ठीक है, अच्छी बात है। और ये बराबर है किसके? ये बराबर है x percent of thousand and 78% of 500। अब इंसान क्या सोचता है, सर यहाँ पे केवल इंटरचेंज कर दिया है भाई, 78 पहले 1000 के साथ था, 78 को 500 के साथ भेज दिया, तो जो 1000 के साथ जो पहले 69,000% था 500 के साथ, वो 1000 के साथ आ जाएगा, तो इंटरचेंज किया है बस। यदि आप ऐसा सोच रहे हैं तो शायद आप थोड़ी सी गलती कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको x की वैल्यू कुछ और ही मिलेगी। अब सॉल्व कैसे करना है, तो भाई 78% मतलब 78 अपॉन 100 इंटू थाउजेंड ऐसा कुछ होगा जी सर, प्लस होगा यहाँ पे 69 अपॉन 100 इंटू 500 ऐसा कुछ होगा, यस सर। यहाँ पे आपको मिलेगा x upon 100 into thousand क्योंकि x परसेंट है, प्लस 78% ऑफ 500, ठीक है। कैलकुलेशन को यदि आपको स्मार्ट करना है, क्योंकि सब जगह पे जीरो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, फटाफट कर दीजिए, शून्य से शून्य कैंसिल, शून्य से शून्य कैंसिल, यहां भी शून्य से शून्य कैंसिल और यहां भी। चलिए, तो आपके पास बचा 78 इंटू टेन मतलब 780 प्लस 69 इंटू फाइव, बेसिकली 70 इंटू पांच करो आएगा 350। 350 में से 5 माइनस करो क्योंकि 69 है, तो 69 को आप 70 माइनस 1 लिख के भी सॉल्व कर सकते हैं, तो कितना हो जाएगा 345 is equal to x plus 78 into five करोगे तो 78 इंटू फाइव करोगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, जीरो यहां फोर ऊपर, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव प्लस चार करोगे 390, ठीक है। अब क्या करना है, सिर्फ जोड़ घटा के आपको माइनस करना है, सॉल्व करके आंसर निकालना है। चलिए, तो यहां पे हो जाएगा आपका आंसर 780 प्लस 345 माइनस 390 is equal to x. चलिए, इन दोनों को जब आप माइनस करेंगे आपका आंसर आएगा 780 प्लस या फिर माइनस 45, ठीक है। इसको जब आप माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा आपके लिए 735, यदि मैं गलत नहीं हूं तो। तो x की वैल्यू है 735, लेकिन आपको तो परसेंटेज निकालना है, x परसेंट ऑफ थाउजेंड, ठीक है। तो मतलब आपको बोल रहा है कि भाई x परसेंट ऑफ थाउजेंड कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा 735, ठीक है। सॉल्व करोगे यदि आप इसको तो आपका आंसर आएगा x अपॉन हंड्रेड इंटू थाउजेंड, ठीक है, मतलब कितना इज इक्वल टू 735। तो बेसिकली ये जो पूरी वैल्यू थी ना, इसको आपने निकाला है कितना, 735 के बराबर, ठीक है। अब यहां पे आप सॉल्व करेंगे, ये शून्य से शून्य दो कैंसिल, x की वैल्यू आएगी 735 डिवाइड बाय 10 अर्थात 73.5, ठीक है। चलिए, यहां पे जब आपने बेसिकली यहां पे सब कुछ कैंसिल किया ना, तो x पूरे, पूरे की जो वैल्यू आई थी वो आई थी 735, ठीक है। उसको आपने परसेंटेज में चेंज किया तो आपका उत्तर आया 73.5, मतलब ऑप्शन बी। क्या आपको यह समझ में आया? मतलब आप हजार का अगर 73.5% निकालेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 735, जो कि आपके पूरे इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देगा। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नो सर। हम यहां पे एक बार करेंगे हमारे आंसर को वेरीफाई।
ऑप्शन बी सही आ रहा है, मतलब हमने और कंप्यूटर जी ने एक ही मत सोच के, एक ही तरीके से सोच के अपना आंसर सॉल्व किया। हम दोनों का उत्तर सही था। कंफ्यूज इंसान कहां हो सकता है? जैसे यहां पे आंसर आएगा, आप देखते हैं ऑप्शन की तरफ, अरे 735 तो ऑप्शन में ही नहीं है, लेकिन दो ऑप्शन है जो कि 735 के एक रूप है, डेसिमल का उपयोग है बेसिकली। तो आपके मन में आता है कि इनमें दोनों में से कौन सा ऑप्शन सही है, तो आप क्या करेंगे, ये आपकी एग्जैक्ट वैल्यू है, इसको आप परसेंटेज में चेंज करेंगे कि भाई कितना परसेंट है ये, तब आपको समझ में आएगा आपका आंसर है 73.5। चलिए यहां पे होगी स्क्रीन क्लियर और मूव करेंगे हम अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक 36, A merchant buys 200 kg of rice at 7.25 per kg, ठीक है, and 400 kg of rice at 5.75 per kg। तो उन्होंने क्या किया है, 200 केजी को अलग दाम पे खरीदा है और 400 केजी को अलग दाम पे, ठीक है। अब इन्होंने इन दोनों को मिक्स किया, ठीक है। मिक्स करने के बाद एक जो वन थर्ड था उसको बेचा छह रुपए प्रति किलो के हिसाब से, और बचे हुए को कितने दाम पे बेचे, ठीक है, ताकि उन्हें कुल मिला के, मतलब ये जो एक तिहाई बेचा वो और जो बचा हुआ बेचेंगे वो, दोनों पे मिला के 20% का मुनाफा होना चाहिए। तो वो कितने में बेचे ये आपको बताना है, ठीक है। तो पहले हम कहानी को शुरू करते हैं। पहली बात हमारे पास क्या है, दो वैरायटी है, V1 V2, ठीक है भाई। V1 में क्या था, 200 किलो, ठीक है, हर एक का दाम था 7.25, ठीक है, दाम कितना है सर, दाम है 7.25, ठीक है। चलिए ऐसा लिख देते, तो कुल मिला के कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी सर, 7.25 इंटू हम 200 करेंगे तो हो जाएगा 725 इंटू दो, क्योंकि जो दो जीरोस हैं वो डेसिमल को आगे पीछे शिफ्ट कर देंगे। 725 इंटू दो करोगे तो 1450 रुपए, ठीक है। दूसरे वैरायटी में आपका कितना है, 400 किलो है और दाम कितना है सर, 575, 5.75 बेसिकली, ठीक है। अब इसका कितना होगा सर, 575 इंटू 400 करने के लिए चार गुना करना पड़ेगा, तो 500 का चार गुना हो जाएगा 2000, पिचहत्तर को चार बार मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 300, तो मतलब 2300 होना चाहिए। एक बार चेक कर लीजिए, फोर फाइव ट्वेंटी, जीरो यहां टू ऊपर, ठीक है, सेवन फाइव थर्टी फाइव, एक बार चेक कर लेते हैं, five seventy five into four, four five twenty, zero यहां टू ऊपर, seven four twenty eight thirty, zero यहां थ्री ऊपर, फाइव फोर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, जी हाँ बिल्कुल तेईस सौ रुपए आना चाहिए आपका। अब इसका ये हो गया आपका कॉस्ट प्राइस, कितना होगा सीपी सर, कॉस्ट प्राइस होगा हमारा शून्य पांच चार और तीन सात दो और एक तीन, थ्री सेवन फाइव जीरो, कितना सर, थ्री सेवन फाइव जीरो होगा हमारा कॉस्ट प्राइस, शून्य पांच चार तीन सात दो, ठीक है। और क्या बोल रहा है आपको, अब हम डायरेक्टली आते हैं पीछे वाले सवाल पे कि भाई 20% प्रॉफिट होना चाहिए होल आउटले पे, मतलब पूरा जितना भी खर्चा हुआ, पूरा जितना भी कॉस्ट प्राइस हुआ उस पे 20% प्रॉफिट। तो कॉस्ट प्राइस के बाद अब हम निकालेंगे प्रॉफिट कैसे सर, 20% कैलकुलेट करेंगे तो हमें प्रॉफिट का अमाउंट मिल जाएगा।
शून्य से शून्य कैंसिल, शून्य से शून्य कैंसिल, 375 इंटू टू करोगे तो 75 का डबल हो जाएगा 150, तो यहाँ पे आना चाहिए शायद 750। ठीक है भाई, 750 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। तो कुल मिला के आपकी दोनों क्वांटिटीज की सेलिंग प्राइस कितनी होनी चाहिए सर? दोनों की मिला के सेलिंग प्राइस होनी चाहिए कितनी? यहाँ पे हो जाएगा, आप ऐड करेंगे तो शून्य शून्य पांच और पांच दस, सात और सात चौदह, एक पंद्रह, एक कैरी, तीन और एक चार, पैंतालीस सौ रुपए। इसमें से, इसमें से एक तिहाई तो बिक चुका है, वन बाय थर्ड क्या हो चुका है, बिक चुका है। कितने का? छह रुपए प्रति केजी। तो पहले एक तिहाई निकालो सर, ये था कुल मिला के 600 के लिए, है ना, 600 केजी। एक तिहाई मतलब 200 केजी बिक गया कितने का सर? 200 केजी बिक गया छह रुपए प्रति किलो के हिसाब से, सिक्स रुपीस। तो बचा हुआ दो तिहाई अर्थात 400 रुपए कितने में बेचे ये पता लगाना है। <clears throat> तो पहले पता लगाएंगे कितना कमाना है, उसके बाद तो कितने में बेचे वो पता लगाएंगे। तो कमाना कितना है सर? यहां से 1200 रुपए हम कमा चुके हैं। कमाना कितना था? 4500 रुपए, उसमें से कितना कमा लिया, कितना एसपी आ गया हमारे पास, 1200 रुपए आ चुका है। तो बचा हुआ कहां से आएगा? बाकी 400 किलो से। तो 4500 में से यदि आप 1200 रुपए हटा देंगे आपके पास बचेगा पांच में से दो गया तीन, चार में से एक गया तो 3300 बचेगा आपके पास। कमाना है 3300, क्वांटिटी है 400, तो आप क्या करोगे सर? कमाना है 3300, 400 किलो है बेचने के लिए, तो डिवाइड करके पता लगा लेंगे कि एक किलो कितने में बेचा जाए। ठीक है, ये कितना होगा सर? फोर एट जा हो जाएगा 32, बिल्कुल ठीक। और कितना कैरी सर? एक हो जाएगा यहां पे वन कैरी, तो पॉइंट लगाएंगे तो वो जाएगा 8.25 रुपीस पर केजी। क्या आपको ये समझ में आया? एक बार पूरी फिर से कहानी समझते हैं, पूरा प्रोसेस समझते हैं, उसके बाद हम आंसर निकालेंगे। ठीक है, एक बार दोबारा से चलिए। क्या किया आपने? सबसे पहले दोनों वैरायटी कितने में खरीदी गई वो निकाला, और इस पूरे समीकरण पे कितना मुनाफा होना चाहिए वो निकाला। अब कितने में खरीदा, कितना मुनाफा होना चाहिए, उनको जोड़ेंगे तो हमें मालूम चल जाएगा कितने में पूरा जो मामला है वो निपटना चाहिए, मतलब पूरे में बिकना चाहिए। तो 4500 में पूरा बिक जाना चाहिए। 4500 में पूरा बेचने के लिए हमारे पास 600 किलो है। ठीक है, अब इस 600 किलो में से एक तिहाई आप पहले ही बेच चुके हैं, कितने में भाई? 200 किलो में आप बेच, 200 किलो आप बेच चुके हैं, कितने में? 6 रुपए के हिसाब से, तो मतलब 1200 रुपए आपके पास आ गए हैं। अब आपको बोल के भेजा गया कि 4500 रुपए से एक रुपए कम नहीं लेके आना है घर वापस, तो बचा हुआ पूरा कौन हेल्प करेगा? ये वाला हेल्प करेगा। <clears throat> कितना निकालना था इससे? 3300 रुपए निकलवाना था। 400 किलो बेचना है, 3300 कमाना है। क्या किया आपने? 3300 डिवाइड बाय 400 कर दिया और आपको मालूम चल गया कि एक किलो कितने का बेचा जाए ताकि हम 3300 रुपए आराम से कमा सके और कुल मिला के पूरे समीकरण पे 20% मुनाफा हमें हो सके। एक बार हम कंप्यूटर जी से आग्रह करेंगे कृपया हमें आंसर बता दीजिए।
कंप्यूटर जी का आंसर आ रहा है सी, हमारा भी आंसर आया था सी, तो हम करेंगे इस आंसर पे गोला मार्क और हरे रंग के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर स्क्रीन क्लियर करने के बाद। अब सवाल क्रमांक सैंतीस है हमारा यहाँ पे कि by selling an article for 450, साढ़े चार सौ रुपए का बेचने पर एक व्यक्ति को क्या हो रहा है सर? नुकसान हो रहा है। कितने का सर नुकसान हो रहा है? 25% का, अर्थात जो भी उसकी कॉस्ट प्राइस थी उसका 25% माइनस हो गया, लॉस हो गया, और इतने में वह वस्तु बिकी है। ठीक है, अब आपको बताना है कि यदि <clears throat> अगले आर्टिकल में, मतलब सपोज आप नया आर्टिकल बेच रहे हैं, उस पर यदि आपको 25% गेन कमाना है तो कितने में बेचोगे। ठीक है, तो नया सेलिंग प्राइस निकालने के लिए पहले कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगा कि भाई था कितने का, तभी तो मुनाफा और फायदा समझ में आएगा। जब तक आप ये नहीं पता लगाएंगे कि चीज है कितने की, मुनाफा और फायदा समझ में हमें नहीं आएगा, मुनाफा और नुकसान माफ कीजिएगा। चलिए, तो हमने मान लिया भाई कॉस्ट प्राइस है एक्स, क्या है कॉस्ट प्राइस? एक्स। अब ये वाला जो पहला वाला जो वो हुआ है आर्टिकल बेचने का जो पूरा काम चला है, उसमें हुआ क्या है कि भाई आपकी जो भी कॉस्ट प्राइस थी उस पे 25% का नुकसान हो गया आपको, उस पे क्या हो गया 25% का नुकसान हो गया आपको, और उसके बाद साढ़े चार सौ रुपए में उसको बेचा आपने। कितने में बेचा? साढ़े चार सौ रुपए में। ठीक है, तो ये आपका था कॉस्ट प्राइस माइनस किया आपने लॉस, तो वो 450 में सेल हुआ। क्या आप इसको निकाल सकते हैं? यस सर, इसमें कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। तो x minus twenty five percent of x is equal to four fifty. चलिए, अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा वन अपॉन फोर। एलसीएम लेंगे आप तो आपको मिलेगा four x minus x whole upon four is equal to four fifty, यदि मैं गलत नहीं हूं तो। जी सर। अब फोर जो नीचे डिवीजन में है वो अकेले बोर हो रहा है, तो उसको हमने बोला जा भाई अपने दोस्तों के साथ खेल ले, तो फोर फिफ्टी इंटू फोर हो जाएगा, क्योंकि नीचे या डिवीजन में था, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लीकेशन, ऊपर फोर एक्स माइनस एक्स हो जाएगा थ्री एक्स, तो फोर फिफ्टी इंटू फोर, और यदि x की वैल्यू फाइंड करनी है तो x हो जाएगा four fifty into four upon three. ये आपने क्या किया, थ्री से डिवाइड किया, और जब आप थ्री से डिवाइड करेंगे ये हो जाएगा वन फिफ्टी। ठीक है, कितना हो जाएगा वन फिफ्टी, because three one जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और एक शून्य, ये पचास है आठ नहीं है, ध्यान रखना, जगह थोड़ी कम है। चलिए किसी तरीके से इसको लिखा गया, तो x की वैल्यू आएगी वन फिफ्टी इंटू फोर, अर्थात आपकी कॉस्ट प्राइस है वन फिफ्टी इंटू फोर करने पे आएगा छह सौ रुपए। क्या आपको ये समझ में आया? जी सर। अब यदि कॉस्ट है छह सौ रुपए तो आपका आधा जो पहला स्टेटमेंट था उसकी आवश्यकता यही थी कि उससे आपने कॉस्ट प्राइस निकाल लिया, कितना, छह सौ रुपए। अब आपको इस पे पच्चीस परसेंट प्रॉफिट कमाना है, कितना परसेंट? सर 25 परसेंट। तो प्रॉफिट परसेंट कमाना है 25, तो पहले आपको प्रॉफिट का अमाउंट निकालना पड़ेगा। कैसे सर? 25 परसेंट किसका? कॉस्ट प्राइस का, क्योंकि उसी पे तो मुनाफा हो रहा है। शून्य से शून्य कैंसिल, 25 इंटू छह करोगे, मल्टीप्लाई करो, सिक्स फाइव जा थर्टी, जीरो यहाँ थ्री ऊपर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन। तो प्रॉफिट आ रहा है आपका, प्रॉफिट आ रहा है डेढ़ सौ रुपए। अब आपको क्या निकालना है? सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं सर? सेलिंग प्राइस निकालने के लिए कॉस्ट प्राइस और प्रॉफिट को जोड़ देंगे, तो जोड़ने के बाद उत्तर आएगा साढ़े सात सौ रुपए, सेवन फिफ्टी रुपीज। क्या ये वैल्यू आपको आपके ऑप्शंस में दिख रही है? सर ऑप्शन ए के रूप में हमें वहां पे साफ साफ दिख रही है, तो हम उसको मार्क कर सकते हैं। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं भाई, 750 हमारा आंसर ठीक है नहीं है। कंप्यूटर जी के हिसाब से भी आंसर ए सही है, मतलब हरे रंग की यहाँ पे लाइट जली है, जिसका मतलब है हम आगे बढ़ सकते हैं स्क्रीन को साफ करने के बाद। चलिए अगला प्रश्न सवाल क्रमांक 38 है। यहाँ पे क्या बोल रहा है आपसे? If a shopkeeper sells a bat marked at 150 at 15% discount discount. Sir marked का मतलब भैया वो बैट पे स्टिकर लगाए कि डेढ़ सौ रुपए का है, ठीक है। अब आप गए थे आपकी माता जी के साथ, ठीक है, उन्होंने क्या बोला कि भाई ये लकड़ी के बैट के डेढ़ सौ रुपए कौन देगा, सही सही दाम लगाओ। अब भाई शॉपकीपर आपकी माता जी को देख के डर गया कि भाई बात तो सही है, डेढ़ सौ रुपए तो ज्यादा है। तो उन्होंने कहा ठीक है, अगर आप बैट लेते हैं तो हम आपको पंद्रह परसेंट डिस्काउंट देंगे। ठीक, क्या देंगे? पंद्रह परसेंट डिस्काउंट देंगे। चलिए देख लेते हैं कितना डिस्काउंट है। भाई मार्क प्राइस है वन फिफ्टी रुपीज, ठीक है, डिस्काउंट परसेंट है आपका पंद्रह, ठीक है। अब आपकी माताजी ने बोला कि पंद्रह परसेंट डिस्काउंट, मैं क्या यहाँ पे कैलकुलेटर लेके बैठी हूं जो मुझे पता होगा कितना होगा अमाउंट में बताओ यार। डांट दिया दुकानदार को, दुकानदार ने बोला ठीक है ठीक है बता रहे हैं बता रहे हैं। तो डिस्काउंट बताया उन्होंने अमाउंट के रूप में, जो हम अभी लिख रहे हैं यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे कि भाई पंद्रह परसेंट किसका, सर वन फिफ्टी का। भैया तो दुकानदार ने उठाया कैलकुलेटर, पर उसको तो maths आती नहीं थी, हमें तो आती है तो हम तो कर सकते हैं। तो भाई यहाँ शून्य से शून्य कटेगा, 15 इंटू फिफ्टीन करोगे आएगा 225 डिवाइड बाय 10 करोगे तो 22.5। तो दुकानदार ने बोला आपको पूरे बाईस रुपए और पचास पैसे का डिस्काउंट दे रहा हूं मैं, एकदम ऐसे गौरवान्वित हो गए कि बाईस रुपए पचास पैसे, ठीक है। उन्होंने कहा ठीक है अच्छा बताओ कितने का है। तो भाई सेलिंग प्राइस फाइनली हुई कार्ड पिट के कितनी सर, मार्क प्राइस थी 150, माइनस कर दी आपने डिस्काउंट, तो सेलिंग प्राइस हो जाएगा आपका, सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा सर, 10 में से 5 गया 5 बचेगा, 9 में से 2 गया 7 बचेगा, और 14 में से 2 गया तो 2 बचेगा, 127.5, ठीक है। अब हुआ क्या, आपकी नजर पड़ गई वहां पे एक बॉल पे, जैसे कि सवाल में दिया है, and gives the ball costing 7.50 free.
आपकी नजर पड़ गई बॉल पे, आपने बॉल उठा लिया हाथ में कि ये बॉल भी चाहिए, ठीक है। अब आपकी माता जी ने बोला कि भैया इसके भी पैसे लोगे क्या, ऐसे कटाक्ष करते हुए। तो दुकानदार ने बोला नहीं अब इसके क्या ही पैसे देंगे, आप रहने दीजिए, ठीक है। तो ये कॉस्टिंग 7.50 रुपए की बॉल फ्री में दे दी गई बैट के साथ, क्योंकि आपकी माता जी ने बोला भैया बैट तो ले लिया, अब बच्चा क्या पत्थर से खेलेगा, ऑब्वियसली बात है बॉल भी चाहिए, तो बॉल साढ़े सात रुपए की फ्री दे दी गई। मतलब ये जो एक सौ one twenty seven point five rupees दुकानदार को मिले, इसमें से, इसमें से फाइनली उनके पास कितना आएगा, तो फाइनली आएगा उनके पास 127.5 माइनस 7.5। सर ये माइनस क्यों? अरे भैया बॉल के पैसे अगर ग्राहक ने नहीं दिए तो दुकानदार को अपनी जेब से देने पड़ेंगे ना, तो वो क्या करेगा, उसकी जो कॉस्ट है जितने में वो पड़ी उतना माइनस कर देगा। तो कुल मिला के उनको ये बैट का सौदा 120 का पड़ा। दुकानदार महोदय को बैट का सौदा 120 का पड़ा, मतलब उन्होंने बैट बेचने पे कितने रुपए कमाए, 120 रुपए कमाए। क्या आपको ये समझ में आया? ये माइनस सेवन पॉइंट फाइव क्यों हुआ? क्योंकि वो फ्री की बॉल जो उठा ली गई, जो ले ली गई खेलने के लिए, ठीक है, उसके पैसे भी तो दुकानदार को अपनी जेब से देने पड़ेंगे। तो अपनी जेब से मतलब कहां से देगा वो, मुनाफे में से घटाएगा। तो मुनाफे में से घटा दिया तो 120 रुपए कुल मिला के अभी उनको मिले हैं। अब आगे पढ़ो, आगे क्या बोल रहा है, then he makes a profit of 20%। अभी भी मतलब आदरणीय दुकानदार महोदय का दिमाग देखिए, अभी भी 20 रुपए का प्रॉफिट कमा रहे हैं, 20% का प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो अब हमें बताना है कि असल कॉस्ट बैट की कितनी थी। चलिए कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं, मान लेते हैं कॉस्ट प्राइस है एक्स, है ना। उस पे क्या हुआ सर, उस पे 20% का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो 20% का प्रॉफिट हुआ तब भी चीज 120 रुपए की बिकी, तब भी मतलब 150 लिखा था, 15% डिस्काउंट पहले दिया, फिर साढ़े सात रुपए की बॉल फ्री दे दी, फिर भी 120 रुपए का बिका, तब भी आपको 20% प्रॉफिट हो रहा है दुकानदार अगर आप हैं तो। चलिए 20% निकालते कैसे हैं सर, 20% इंटू 100, ठीक है। अब आप इसको करेंगे कैलकुलेट तो ये 1 और ये 5, 1 बाय 5 यहां पे हो जाएगा 5x plus x upon five is equal to one twenty, ठीक है। ये हो जाएगा six x upon five is equal to one twenty, ठीक है। अब इसको करेंगे आप सॉल्व तो जो नीचे का 5 है वो ऊपर डिवाइड हो जाएगा, तो six x equal to one twenty कितना हो जाएगा इंटू फाइव, और यहां पे हो जाएगा x की value one twenty into five whole upon six. ये कैसे आया सर, 5 पहले डिवीजन में था, साइड चेंज करेगा तो मल्टीप्लीकेशन, 6 जो कि मल्टीप्लीकेशन में था साइड चेंज करेगा तो डिवीजन, तो ये 6 टू जा हो जाएगा 12, तो 20 X की वैल्यू आएगी 100। कितनी आएगी x की वैल्यू? 100 आएगी। तो मतलब कितने का था वो बैट? बैट की कॉस्ट प्राइस थी 100 यानी 100 रुपए, ठीक है, जिसको लिखा गया था 150 में, बेचा गया 127.5 में, साढ़े सात रुपए की बॉल फ्री दी गई, तो उसके पैसे भी हमने किए माइनस, क्योंकि वो हमारी जेब से जाएंगे, हमारी मतलब दुकानदार की जेब से जाएंगे। और उसके बाद आपने प्रॉफिट निकाला था 20%, तो प्रॉफिट की वजह से आपने निकाल लिया कॉस्ट प्राइस कितनी होगी। सौ रुपए का बैट था, बीस रुपए का प्रॉफिट, क्योंकि 20% है तो 120 में उसको पड़ा, मतलब 120 रुपए का उनको कुल मिला के ट्रांजैक्शन में पैसे मिले। चलिए इसमें सौ रुपए वो बैट की दुकान जो, जो जिसने बैट बनाया उसको दे देंगे और बीस रुपए उनके रह जाएंगे। चलिए एक बार कंप्यूटर जी से डिस्कस कर लेते हैं उनकी इस बारे में क्या राय है। उनकी राय हमारी राय से मेल मतलब मैच होती है तो मतलब हम सही हैं, ऑप्शन बी सही है। हरे रंग का निशान मतलब क्या होता है? जी हाँ बिल्कुल, अग्रसर होंगे हम अगले पड़ाव की तरफ। और हमारा अगला पड़ाव है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट जानकारी, जो कि है Magnet Brains की वेबसाइट के बारे में, ठीक है। अब वेबसाइट पे हमारे बहुत सारे, बेसिकली यूट्यूब पे हमारे बहुत सारे चैनल, बहुत सारे वीडियोस हैं, करीब करीब अगर मैं गिनूं तो बाईस तेईस हजार वीडियोस। तो उसमें कहीं आपके वीडियोस या आपके काम के सेशंस गुम ना जाएं, हमें हमेशा ये डर लगा रहता है। इसीलिए हमने हमारी वेबसाइट पे अलग-अलग क्लासेस के हिसाब से, अलग-अलग रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपके लिए टैब बना दिए हैं। जो भी चीज आप पढ़ना चाहते हैं उसके टैब पे क्लिक कीजिए। उस चीज के अंदर या उस पर्टिकुलर लाइन ऑफ स्टडी के अंदर हमने क्या-क्या सब्जेक्ट्स पढ़ाए हैं, किस तरीके से हमारी अप्रोच है, वो पूरा यहाँ पे आपको दिख जाता है। आपको जो पढ़ना हो, मैथ हो, sat हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, हिंदी, सोशल, सब हम पढ़ाते हैं। बस आपको वॉच now के टैब पे क्लिक करना है। आप जैसे ही वॉच now के टैब पे क्लिक करेंगे आपको एक चैप्टर वाइज लिस्ट मिल जाएगी। हर एक चैप्टर में जितने सेशंस है वो सब आपको मिल जाएंगे। आप इन सारे सेशंस को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से। बस आपको करना क्या है, वॉच now के टैब पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वॉच now के टैब पे क्लिक करेंगे, कुछ यूं आपको हमारे सेशन दिख जाते हैं जहां पे हम और आप मिलके पढ़ाई करते हैं, नॉलेज गेन करते हैं और इंजॉय करते हैं हमारे maths की जर्नी को। आपको बस यहाँ पे एक अच्छा एडवांटेज ये होता है, मतलब बाकी एडवांटेज के अलावा एक ये होता है कि यहाँ पे ना एडवर्टाइजमेंट आती है, ना कोई डिस्ट्रैक्शन, ना नोटिफिकेशन, केवल और केवल पढ़ाई पे पूरा ध्यान रहेगा आपका, आपका फोकस हिलेगा नहीं। And with this we come to the end of our session. इस सेशन में हमने क्या किया, तो भाई ntse का मैट का Stage 1 हम पढ़ रहे थे, ठीक है। Stage 1 के हमने जो हमारा टॉपिक था उसका नाम है बेसिक ऑपरेशन arithmetic. काफी किताबों में किस नाम से आता है, कंपेयरिंग क्वांटिटीज के नाम से भी काफी किताबों में ये यूज होता है। और हाँ, आपने इसके सारे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, ऐसी मेरी आशा है। इसी के साथ एक डीपीक्यू भी आपको मिल जाएगी, वो भी आपको डाउनलोड करनी है और सॉल्व करना है कृपया, क्योंकि जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हम यहाँ करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट आपके आएंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट और प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस वीडियो को शेयर अवश्य करें, क्योंकि ज्ञान जितना आप बांटेंगे उतना आपका भी बढ़ेगा, हमारा भी बढ़ेगा, ठीक है। बाकी तो अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.